ये कानून हमारी सरकार ने बनाए और भाजपा ने के कानून बनाए। तीन काले कानून किसान के खिलाफ, नोटबंदी, जीएसटी और अमीर गरीब की खाई को लगातार बढ़ाते जा रहे हैं। देश की संपूर्ण संपत्ति, हवाई अड्डे, रेलवे लाइन, खान के गोदाम, बिजली घर औने पौने दाम में दो पांच लोगों को दे रहे हैं। आप सबको सचेत होना पड़ेगा। ये चुनाव राजस्थान का बहुत महत्वपूर्ण है और राजस्थान में हम लोगों ने जो काम किया आपके सामने है और रघु जी ने जो काम किया आपके सामने है, और मैं दावे से कह सकता हूं, मैं इस Kekri को जानता हूं, यहां जो विकास हुआ है पिछले पांच साल में, मेरे ख्याल पिछले सत्तर साल में इतना विकास कभी नहीं हुआ होगा, और ये बात हमारे विरोधी भी कहते हैं। और अब आप सब जो पुराने लोग हो, आप सब रघु जी को अच्छी तरह जानते हो। रघु जी भी पुराने कबड्डी कुश्ती वाले खिलाड़ी हैं, ये नए तो है नहीं। यूथ कांग्रेस, फिर कहां चुनाव लड़े, क्या रहा, आप सब इतिहास जानते हो। फिर Kekri के लोगों ने आशीर्वाद दिया, आपने विधायक बनाया। और मैं आपको अब बताना चाहता हूं एक बात, प्रियंका जी, दो हज़ार सोलह सत्रह में यहां बाय इलेक्शन हुआ, उपचुनाव हुआ लोकसभा का। मैं प्रदेश कांग्रेस कमेटी का अध्यक्ष था और मैंने र-, रघु जी को कहा, हम सबका नेताओं का मन था, मैं कहा, रघु जी आप चुनाव लड़ो बाय इलेक्शन। अब अस-, असली बात तो यह है कि रघु जी ने कहा मैं कहाँ पछड़े फंसूंगा, लड़ूंगा, फालतू में सरकार है, तो ये आधे मन से थे। मैंने कहा रघु जी आप चुनाव लड़ो, हम सब साथ रहेंगे, चुनाव जिताएंगे। उस समय पूर्ण बहुमत के साथ एक सौ तिरसठ विधायक वसुंधरा जी के थे बीजेपी के राजस्थान में, एक सौ तिरसठ, पच्चीस के पच्चीस सांसद बीजेपी के थे, केंद्र में सरकार, प्रदेश में सरकार। तो रघु जी तो समझदार आदमी है, उन्होंने कहा कौन पंगा लेगा लोकसभा चुनाव लड़ने का, बाई इलेक्शन का। लेकिन मैंने कहा कार्यकर्ता सब चाहते कि आप चुनाव लड़ें। और वो दिन था, मुझे याद है, रघु जी और हम आए थे यहाँ नामांकन भरने के लिए, और उस दिन मैं रघु जी को कहा था, मैंने कहा यहाँ का कांग्रेस का कार्यकर्ता चट्टान की तरह आपके साथ खड़ा रहेगा, और वही हुआ, हम आठों सीटों पर जीते और रघु शर्मा जी सांसद बनकर गए। और उसके बाद तो पीछे देखने का मौका ही नहीं मिला। सांसद बने, मंत्री बने, गुजरात के प्रभारी बने, लेकिन सबसे पहले ये आपके सेवक हैं और रहेंगे। इसलिए आज हम सब आपसे निवेदन करने आए हैं। और सुनो साथियों, ये जाति बिरादरी, और मैं जानता हूं Kekri में हम सर समाज के लोग रहते हैं, हम सबको एकजुटता दिखानी है। कांग्रेस पार्टी की सरकार जहां वोट पड़ गए छत्तीसगढ़ में, मध्य प्रदेश में, वहां सरकार कांग्रेस पार्टी की बनने जा रही है। और राजस्थान में भी पच्चीस तारीख को मतदान होगा। ये हाथ का निशान हमारी पार्टी की पहचान है। आप लोग बटन दबाकर जिताओ और रघु जी पहले से ज्यादा आपकी सेवा करेंगे, इस बात का मैं आपको आश्वासन देता हूं Kekri के लोगों को।
हम सब प्रियंका जी को सुनना चाहते हैं, लेकिन मैं आपसे इतना आग्रह करूंगा, मैं भी चुनाव लड़ रहा हूं टोंक से, और जब 25 तारीख को मतदान होगा मैं मेरे विधानसभा क्षेत्र में होऊंगा, आप सब लोग वोट डाल रहे होंगे, और जब बटन दबाते हैं मशीन में तो आवाज करता है ना वो, क्या टी करके बोलती है मशीन, बोलती है कि नहीं बोलती? दो नंबर का बटन, लेकिन बटन आवाज निकलती है उसमें से, क्या आवाज निकलती है? टी करके। अब ऐसा है 25 तारीख को पंडित जी का, इस वाले पंडित जी का, रघु शर्मा जी का बटन दबाना और इतनी जोर से दबाना कि मुझे टोंक में वो टी की आवाज सुनाई पड़ जाए कि वोट पड़ गई। मैं आप सबसे पुनः निवेदन करते हुए कि कांग्रेस पार्टी को जिताना, और सुनो, ये जीत मोटी करनी है, अच्छी खासी जीत होगी, हम सबको ताकत मिलेगी और हम मिलकर आपके क्षेत्र का विकास करेंगे, सरकार बनाएंगे। मैं एक बार पुनः प्रियंका जी का यहाँ पे स्वागत करता हूं और उनका धन्यवाद देता हूं कि वो समय निकालकर आपके बीच में आई हैं, और तमाम जनता जो बैठी है आपका मैं हमेशा कायल रहूंगा। परमपिता परमेश्वर से कामना करता हूं आप लोग फलो फूलो हंसो, जैसे आज मुस्कुरा रहे हो ऐसे मुस्कुराते रहो, भगवान आपकी झोली में खुशियां भरे। बहुत बहुत धन्यवाद। राम राम साहब।
अब।